आपके पास भी हैं ढेर सारे टमाटर और आप सोच रहे हैं कि क्या करें हम इन टमाटरों का और कहाँ पे यूज करें, कैसे करें, कहीं ये ख़राब तो ना हो जाए गर्मी में। तो चलिए, जिस तरह से मैंने ये डिश बनाई है आप भी बना सकते हैं। बने रहिएगा वीडियो के साथ, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं किस तरह से बनाया है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। I hope आप अच्छे होंगे और बढ़िया से होंगे, घरों में होंगे, सुरक्षित होंगे। तो स्वागत करती हूँ मैं आपके अपने YouTube channel Uttarakhandi blogger Meenakshi Mehar में। और आजकल जो मेरी वीडियो है वो टाइम से रेगुलर नहीं जा पा रही है, तो उसका ये कारण है कि आजकल मैं हूँ घर में अकेली, हस्बैंड चले गए हैं और मैं हूँ, बेटा है मेरा और मिष्टी है। तो मिष्टी को देखने वाली भी मैं हूँ, खाना बनाने वाली भी मैं हूँ और एक माँ क्या कर सकती है, तो सब कुछ अरेंज करना पड़ता है। तो इसलिए मेरी वीडियो टाइम टू टाइम नहीं जा पा रही है, ना मुझे टाइम लग रहा है बनाने का। और तो चलिए, मैंने अभी इसलिए स्टार्ट किया है क्योंकि अभी मैंने मिष्टी को यहीं पे रखा है, बाहर में जस्ट खेल लगी हुई है, वो खिलौने वगैरह दिए हुए हैं। कभी कभी खेल लेती है, कभी नहीं खेलती है, तो दिक्कत हो जाती है थोड़ा वीडियो वगैरह शूट करने में। तो मैं आज आपके लिए एक बढ़िया वाली रेसिपी लेके आई हूँ जो शायद आपको कुछ काम आ जाए, आप लोगों के कुछ के काम आ जाए, शायद कुछ के ना भी आए, क्योंकि कई लोगों को पसंद होता है, कई नहीं होता है कई लोगों को। तो मेरे पास टमाटर थे, काफ़ी सारे टमाटर थे, मैं लेके आई थी ना कल, तो थोड़ा वो ऐसे ही पड़ गए थे, दे दिए थे किसी ने। तो टमाटर लेके आई थी, तो मैंने कहा क्या करूँ मैं इन टमाटरों का। तो मैंने क्या किया है, उसे हाफ बॉयल किया है, ज़्यादा नहीं बॉयल किया है, हाफ किया है, क्योंकि गलाने नहीं है, इतना गलाना है तो थोड़ा उनके छिलके वगैरह निकल जाएँ। और उनको गलाने के बाद ये हैं वो गले हुए। तो मैंने ये कल शाम के टाइम पे मैंने इन्हें उबाल दिया था। उबालने के बाद मुझे टाइम नहीं लगा कल, तो मैंने इन्हें ऐसे ही फ्रिज में डाल दिया। और मैंने कहा दिन के टाइम बनाऊंगी मैं चावल के साथ और दिखाऊंगी मैं आपको कि मैं कैसे कैसे बनाती हूँ। तो अभी मैंने इसको ना मिक्सर में बारीक करके पीसना है उसे। अगर आपके पास मिक्सर नहीं है तो आप सिलबट्टे का भी इस्तेमाल कर सकते हो, सिलबट्टे में बारीक करके कर सकते हो, चाहे मिक्सी में कर लो, जैसा आपको मतलब उचित लगता है। तो ये मैंने इस तरह से कर दिया। अभी मैंने छिलके निकाले हैं इसके और ये ठंडा है अभी, तो बाहर में रखा हुआ था। तो चलिए फिर मैं दिखाऊंगी इसको मैं किस तरह से बनाती हूँ। आप इसे चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, किसी के साथ भी खाइए, अच्छा लगता है। एकदम बाजार वाला तो नहीं बनेगा क्योंकि बाजार का जो सॉस रहता है वो अलग ही रहता है, उसे हम चावल के साथ नहीं खा सकते हैं, लेकिन इसको हम चावल के साथ खा सकते हैं। और इसे बनाने का तरीका बहुत ईजी है, एकदम घर के तरीके से बनाऊंगी, सिंपल सी, जैसे आप दाल बनाते हैं ना उसी तरह से बनाना है, कोई झंझट वाली बात नहीं है। और जितने घर में हमारे पे मसाले रहते हैं ना अवेलेबल, उनसे ही बनाना है, कहीं कुछ मतलब ऐसे नहीं कि लेने जाना है या कुछ इसमें स्पेशल डालना है, ऐसा कुछ नहीं है। और बहुत टेस्टी भी होता है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं किस तरह मैं बनाती हूँ। बने रहिए मेरे वीडियो के साथ और देखते रहिए।
यहाँ पे मैंने ले लिया है ये मिक्सी, निकाल दिया मैंने, ऊपर थी रखी हुई, और ये बड़ा वाला जार है मिक्सी का, इसमें डाल देती हूँ मैं सारे के सारे जितने भी मैंने ये उबाले थे ना टमाटर, ये इसमें डाल रही हूँ मैं।
और ये जल्दी हो जाएंगे, बस एक राउंड मराना है इसमें। और इस तरह से इसमें लगा के इसको हम पीस लेंगे। मैंने एक राउंड मराया इसमें और ये इतना पतला सा हो गया ये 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 हो चुका है। तो चलिए मैं इसे बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक प्याज को मैंने बारीक से कट कर लिया है और यहाँ पे मैंने दो तीन कलियाँ जो लहसुन की है उसको मैंने अच्छे से कूट दिया है। और ये इतना मेरा ये बना है, इसमें भी पानी भी पड़ेगा क्योंकि गाढ़ा लग रहा है ये। और यहाँ पे मैंने रख दिया कढ़ाई गैस में गर्म करने के लिए। तो चलिए यहाँ पे डाल देते हैं इसमें ऑयल। ऑयल डाल दिया है। अगर आप इसे सिंपल जीरा जीरा का तड़का भी लगा के छौंकोगे तो ये तब भी टेस्टी बनता है। मैंने यहाँ पे प्याज और ये कट कर लिया है, ऐसा कुछ है नहीं कि ये कट करना ही है। अगर आप इसको नॉर्मल जैसे जीरा और जखिया का तड़का पड़ता है ना उसमें भी डालोगे तो भी अच्छा ही बनता है ये। मैंने कई बार ऐसे भी बनाया है। और आज मैं इसमें प्याज कट करके डाल रही हूँ। ये मसाले निकाल देते हैं अपने, ये हमारे मसाले। और इसमें सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो है जीरा, क्योंकि जीरा का जो तड़का लगेगा वो बहुत ही इसमें टेस्ट आने वाला है। ये है जाखिया, ये है जाखिया, ये कसूरी मेथी है, और जो हमारे होते ही हैं नमक, मिर्च और मसाले। तो तेल देखिए ये गर्म हो चुका है तेल। तो चलिए इसमें डालती हूँ मैं, सबसे पहले मैं डालूंगी जीरा डालूंगी। ये डाल देना है जीरा, और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे हम। जीरा ऐसी जीरा ऐसी चीज़ होती है ना कि ये हर खाने खाने का जो महत्व है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। जीरा का टेस्ट ही अलग होता है। और ये होता है हमारा जाखिया, यानी कि जो उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा मतलब डाला जाता है। इसे हर चीज़ में भी डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी होता है ये। और मैं तो बहुत ज़्यादा डालती हूँ इसमें, आलू के छोले बना दो या किसी भी चीज़ में तो ये टेस्टी होता है ये। और ये हो गया है गरम, तो इसमें ये कटे हुए प्याज डाल देते हैं हम। ये डाल दो प्याज, ब्राउन हो चुका है। इसमें डाल दूंगी मैं लहसुन कूटा हुआ, ये लहसुन डाल दिया मैंने। और ये देखिए ये हो चुका है ब्राउन ब्राउन से देख रहे होंगे आप, हो चुका है ये। और इसे आस, बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा, कोई झंझट नहीं, कोई कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये हो चुका है तो इसमें ये डाल दूंगी मैं टमाटर। और देखिए कितना गाढ़ा लग रहा है ना अभी, अभी ये गाढ़ा लग रहा है। इसे हमने बहुत पतला करना है क्योंकि इसे हमने चावल के साथ खाना है, तो चावल के साथ पतला पतला ही अच्छा लगता है।
थोड़ी सी पानी डाल दिया और मैंने अभी तक मसाले कुछ भी नहीं डाले इसमें। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी मसाले जो हमारे पड़ते हैं रोज़ाना के। सबसे पहले मैं नमक डाल देती हूँ। मैं नमक डाल दिया है और इसमें जो ये मिक्स मसाले हैं इसमें सब कुछ मिला हुआ है। हल्दी पाउडर है, गरम मसाला है, लाल मिर्च है। तो ये डाल के इसे अच्छे से मैं मिला लूँगी। इस तरह से मिला दीजिए। और इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा खट्टा खट्टा सा होता है। मैंने तो कई बार बनाया है, खाने में मुझे बहुत अच्छा लगा है और कई लोगों को ये पसंद भी आता है, कई लोगों को नहीं आता है। वो अपने अपने टेस्ट पे निर्भर करता है, जिसको जैसा ठीक लगता है। शायद मेरी ये वीडियो बनाने से किसी को फ़ायदा हो जाए और शायद किसी को ना भी हो। तो कई लोग ये पसंद भी करेंगे, बनाना पसंद करेंगे, खाना पसंद करेंगे और कई लोगों को पसंद नहीं भी आता है जल्दी से। तो अपना अपना टेस्ट होता है बनाने का, अपना अपना खाने का अंदाज़ होता है। ये मैंने पानी और डाल दिया इसमें और इसको अच्छे से अब पकने देते हैं। गैस का फ्लेम मैंने बढ़ा दिया ज़रा और इसे पकने देंगे हम। तो ये देखिए इसमें आ रहा है उबाल। अगर आपको ये ज़्यादा पतला नज़र आ रहा होगा तो इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा बेसन लेना है, बेसन को घोल के पानी में अच्छे से इसको मिला के और ये घोल जो है इसमें डाल देंगे ताकि ये थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा हो जाए। ना ज़्यादा हमें गाढ़ा करना है, ना ज़्यादा एकदम पतला करना है। तो मैंने इसमें बेसन भी डाल दिया है और इसे अच्छे से पकने देंगे अब, क्योंकि मुझे ज़्यादा पतला सा लग रहा था इसीलिए मैंने बेसन डाला है। अगर आपका पतला नहीं है, टमाटर आपके पास ज़्यादा हैं तो आप नहीं डालेंगे। और अगर आपका लग रहा है कि टमाटर की वजह से कम हो रहा है या पतला ज़्यादा हो रहा है या पानी ज़्यादा पड़ गया है तो इस वजह से आप इसमें बेसन डाल सकते हैं थोड़ा सा। और बेसन डालने से थोड़ा ये गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाता है। तो ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया बेसन से, पहले एकदम रेडनेस आ रखा था, अब ये येलो येलो सा हो गया। और इसे हम थोड़ा सा पकने देंगे फिर से उबाल आने तक। तो ये देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ चुका है और ये जो सॉस है हमारा ये पक चुका है। तो गैस मैंने कर दिया है बंद। और इसमें थोड़ी सी मैं कसूरी की मेथी डाल दूंगी। मिष्टी पीछे से आवाज़ कर रही है, तो ये कसूरी मेथी डाल दी है मैंने। डाल भी सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो, मेरे पास थी इसलिए मैंने डाल दी है। और इसे अच्छे से चलाने के बाद अब इसे ठंडा होने देंगे और ये रेसिपी हमारी तैयार हो चुकी है। इसे आप रोटी के साथ भी खा सकते हो, चावल के साथ खा सकते हो। वैसे चावल के साथ ज़्यादा अच्छी लगती है, मुझे तो चावल के साथ ही अच्छी लगती है। I hope आपको ये वाली डिश बहुत अच्छी लगी होगी, बनाना भी बहुत आसान है। तो मैं अपनी वीडियो का एंड यहीं पे करती हूँ, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye, take care.